आप लोग जानते हो कि जो चुनाओ हो रहा है ये दोराला तेलंगाना और प्रजाला तेलंगाना के बीच में लड़ाई है तेलंगाना का वाइदा कॉंग्रेस पार्टी ने आप से 2004 में किया था तेलंगाना रास्ताव योक्का हामी कॉंग्रेस पार्टी में कु रुणडु वेल नालु लो चेशिंदी और पूरी दुनिया को मालुम है कि उस वाइदे को कॉंग्रेस पार्टी ने पूरा करके दिखाया आमतोर से राजनेतिक पार्टियां वैसे वाइदे नहीं लेती जिससे उनका नुकसान हो सकता है एकको शाता हूँ राजकिया पार्टियलू वाड़क नस्टन जरिगे ये निर्ने अलु थीसको हूँ मगर हमने इन चीजों के बारे में नहीं सोचा हमने तेलंगाना की जनता के बारे में सोचा तेलंगाना के गरीब लोगों के बारे में सोचा और ये निर्ने लिया और ये सच्चाई आपके सामने है इसको कोई मिटा नहीं सकता है इदि सत्याँ तेलंगाना रास्टाँ में मेर पाट्चेश सत्याँ अंदर की तेलिशन विश्यम है आपके सामने आपके चीफ मिनिस्टर ने भी वाइदे किये है दलितों और आदिवासियों को उन्होंने जमीन देना का वाइदा किया था उन्होंने कहा था कि हर परिवार को वो तीन एकर जमीन देंगे मैं आपसे पूछना चाहता हूँ चीफ मिनिस्टर ने क्या आपको जमीन दी मिमलने अडूतुना मीलो यंतमन्द की यी मूड अकराल व्यावसाइप पोली ओचिंदो उन्होंने रोजगार का वाइदा किया क्या उन्होंने आपको रोजगार दिया आयना अंदर की उद्ध्योगार लिस्टान हामे इचिंडू उद्ध्योगार उचिंदे या उन्होंने साफ सरकार चालाने की बात की थी क्या उन्होंने ब्रश्टा चार किया नीति वंतमयना प्रभुतो नड़पिस्तान जेपी कलेश्वरम इरिगेशन प्रोजेक्ट में एक लाख करोर रुपे उन्होंने आपके जेब में से लिये धरनी पोटल स्कैम में उन्होंने आपकी जमीन आपसे चीनी घर बनाने का वाइदा किया था मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कितने लोगों के लिए उन्होंने घर बनाए करजा माफी का वाइदा किया था कहा था कि एक लाख रुपए तक करजा माफ करेंगे किसका करजा माफ किया आप बताइए और दूसरी तरफ देखिए चाहे वो करनाटक हो राजिस्तान हो 36 गड़ हो हिमाचल हो जो भी हम कहते है वो हम करके दिखाते है कांग्रेस पालित राष्टालू करनाटका हिमाचल प्रचेस राजिस्तान चित्तिस गड़ लो इच्चिन माटलनी इच्चिन हामीलनी अकड़ूना कॉंग्रेस प्रभुत तोलू निरवेर्शिने विश्यंगुडा ने मनाजेस्तनानू राजिस्तान में हमने मुफ्त में फ्री में इलाज करने का वाइदा किया था आज आप राजिस्तान में जाके पूछिए पच्चिस लाख रुपे मुफ्त में हर व्यक्ति को इलाज किया जाता है राजिस्तान लो अंदर की उचितंगा वाइद्यों इस्ता मंजेपी हामी निलवेट्ट को नहूँ इरुवय आइद लक्षल रुपा लवर को यवरिक है न सरे ये ट्रीटमेंट है न सरे प्रभुत हो ये परिस्तुन दिपुड राजिस्तान लो कोई भी बिमारी हो चोट लगे कैंसर हो डाइबीटीज हो दिल का दौरा पड़े गरीब से गरीब वियक्ती राजिस्तान में मुफ्त में इलाज करा सकता है राजिस्तान लो नीक एडवंटी रोक्यमू अना रोक्यमाईना सरे डाइबीटीस गानी गुंड़ेपोट गानी कैंसर गानी देपदा किना अंदर की राजिस्तान लो कॉंग्रेस पालित राजिस्तान लो उचितंगा वाइत्य विरुद अंदुत उंदी हिंदुस्तान में सबसे अच्छा स्वास्त का सिस्टम हो वाइद राजिस्तान में चल रहा है। चतिसगर में हमने किसानों से कर्जा माफी का वाइदा किया वो वाइदा पूरा किया। किसानों से हमने कहा कि 2500 रुपए में हम उनको धान खरीद वाएंगे आज देश में धान के लिए सबसे ज़ादा पैसा चतिसगर के किसानों को मिलता है करनाटक में हमने पांच गैरेंटी का वाइदा किया पहले दिन हमारी कैबिनेट ने वो गैरेंटी पूरी कर दी करनाटक में जाईए करनाटक में महिलाएं बस का पैसा नहीं देती हैं मुफ्त में घूमती हैं हर महीने करनाटक के किसानों के बैंक अकाउंट में पैसा आता है तो जो हम कहते हैं हम कर के दिखाते हैं अदिवासी प्रांतों अनिटकंटे मुक्यमा इंदी मी भूमल विश्यों इससे शायद जरूरी कोई बात नहीं है तीन कंटे मुक्यमा इंदी महरो कामशम ले दू और मैं आपको इस स्टेज से कह रहा हूँ जो आपकी जमीन है जो आपका हक है वो हम आपको गैरंटी करके वापिस देंगे नेनू इवेद करिंच मी को मात इस्तुन ना जो आपकी है जो आपका हक है वो उसको हम पूरा करके दिखाएंगे आप याद रखिये जब हमारी दिल्ली में सरकार थी हम ट्राइबल बिल लाए थे पैसा बिल लाए थे आपके लिए आपकी जमीन का हक जल का हक जंगल का हक हमने आपको दिया था जो हमने कहा हमने करा और जो आज मैंने कहा है उसको हम पूरा करके दिखाएंगे ये रोजने इच्चे माटा माटा निलबेट कुंटव मंजे पिने मनव जेस्तुनानू तेलंगाना के लिए हमने और भी गैरेंटीज दिये हैं तेलंगाना कोरसों मारी कुन गैरेंटीज इस्तुनमू महलक्ष्मी 2,500 रुपे हर महीने महिलाओं को 500 रुपे का गैस सिलिंडर राइतु बरोसा 15,000 हर साल प्रती एकर और 12,000 रुपे मजदूरों को ग्रह जोती स्कीम जिसमें हम 200 यूनिट बिजली के मुफ्त में देंगे ग्रह जोतीयने पदकं किन्दा अंदरी करेंट पिलिलों रेंडू अंदला यूनिट विद्यूत यूनिटल उचितंगा इवा पोथु नमू इंद्रम्मा इंडलू स्कीम पाँच लाक रुपे घर बनाने के लिए इंद्रम्मा पदकं किन्दा अंदर की आईदू लक्षल रुपे लिवा पोथु नमू और जिन्होंने तेलंगाना की लडाई में भाग लिया जिन्होंने अपना खून पसीना दिया उनके लिए 250 स्क्वेर यार्ड का घर चेउत्वा स्कीम में 4,000 रुपे महिने हमारे बुजूर्ग लोगों के लिए और युवा विकासम में 5,000 रुपे असिस्टंस स्टूडन्स को कॉलेज फीज के लिए युवा कुलको युवा तुलको निरुद्वा कुलकी आईदु लक्षल रुपायलो आर्थिक सायं जेव ओत्व नमू और आकरी बात में यहां कहना चाहता हूं आपका यहां हर साल त्योहार होता है इसको हम नैशनल त्योहार गोशित करेंगो इसे कुम मेला होता है वैसा ही आपका फेस्टिवल होता है आपका त्योहार होता है जैसे ही हमारी सरकार दिल्ली में आएगी वैसे ही हम काम ये काम आदिवासियों के लिए करेंगे इदी डेल्ली लो मा प्रभुत्तों रागा ने सम्मक का सारक का गिरिजन उत्सवानी जात्या उत्सवांग जेव ओत्तु नमू भाईयों और बहनों आपसे में एक आखरी बात कहना चाहता हूँ जिवरी माटा तेलंगाना में बी आरेस और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में चुना हो रहा है तेलंगाना लो बी आरेस की कॉंग्रेस मते ले निकल जरूतु नी बी जेपी को हमने परे कर दिया है हरा दिया है मगर एक बात याद रखिये बी जेपी चाहती है कि बी आरेस तलंगाना में जीते जो बी जेपी पार्टी तलंगान लोग जैलवाला नी कोर कुंट हूंअदी यह दोनो एक साथ काम कर रहे हैं बी जेपी पि आरेस फाते हुनाहे बी जेपी प्यारस मिला काता हुन्हे और इनके साथ मम भी मिली हुई है आप देखिए पारल्लमन्ट हाउस में जो भी BJP चाती थी वो BRS ने किया किसान बिल में पूरा समर्थन दिया जियेश्टी में पूरा समर्थन दिया तो याद रखिए ये तिनों पार्टियां एक साथ काम कर रही है कॉंग्रेस पार्टी को हराने की कोशिश कर रही है गुर्तबेट कॉली कॉंग्रेस पार्टी ने ओडिन चड़ाने की BRS, BJP, MIM मुलाका तैपे ने मिलाका तैपे ने माना जैसनार और इसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि आपके चीफ मिनिस्टर पर ना कोई CBI की इंक्वाइरी है ना कोई ED की इंक्वाइरी की इंक्वाइरी है ना कोई income tax department की इंक्वाइरी है विपक्ष के सब नेताओं पर केस लगे हुए है मेरे उपर 24 केस लगाए हुए है मेरा घर चीन लिया मेरी लोकसबाव की मेंबर्शिप रद कर दी मगर आपके चीफ मिनिस्टर पर कोई केस ने, कुछ ने आप अगर बीजेपी को वोट देंगे तो आपका वोट बीजेपी को वोट होगा हमारी बीजेपी के साथ विचारदहरा की लडाई है आप देखिए पूरे देश में बीजेपी कॉंग्रेस पार्टी पर आकरमन करती है हमारे नेताओं पर आकरमन करती है हमारे उपर केस डालती क्योंकि वो जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी विचारधारा की पार्टी है और हम बीजेपी के साथ कभी कॉंप्रमाईज नहीं कर सकते हैं इन्दु कंटे वालक तेलसू कॉंग्रेस पार्टी, सिद्धान्ताल पार्टी, आइडियोलोजी पार्टी, सेक्यूलेर्दम पार्टी ये नाड़ु गुडा कॉंग्रेस बीजेपी तो और वो जानते हैं कि वो आपके चीफ मिनिस्टर को कंट्रोल कर सकते हैं वालक तेलसू, बीजेपी वालक तेलसू, केसी यार, नरेंद्र मोधी, चेतुलो, उनड़नी जब भी उनको किसी चीज की जरुरुत होती है, थोड़ा सा टाइट कर देंगे, जो चाहिए मिल जाएगा वालक की ये पुड़ू, राजकी ये प्राज़ना होसतर उन्टे, तियारस पार्टी को ज़े टाइट जेसतरू, केसी यार को ज़े टाइट जेसतरू, बिल लाइन ले बढ़तरू इसलिए आप कॉंग्रेस पार्टी को पूरा समर्तन दीजिए, हमारी विचारधारा, बीजेपी के विचारधारा के खिलाफ है, हम उनके साथ कभी कॉंप्रमाइज नहीं करेंगे, हम उनको हराएंगे, और सिरफ तलेंगाना में नहीं, हम उनको पूरे देश में हराएंगे करनाटक में हराया, हिमाचल में हराया, तेलंगाना में हराएंगे, राजिस्तान, मध्यप्रदेश, चत्तिसगर, मिजुरा, हर स्टेट में हम बीजेपी को हराएंगे करनाटक में हिमाचल प्रतेश लो, बीजेपी ने ओड़िंच नमू, पृत्यलंगाना लो, राजस्तान लो, मध्यप्रतेश लो, चत्तिसगर लो, मिजुराम लो, आइदु के आइध रास्तालो, बीजेपी ने ओड़िंची, कॉंग्रेस पार्टी आदिकार लो के राब कि आप यहां कॉंग्रेस पार्टी को पूरा समर्तन दें और बीजेपी की जो बी टीम है इसको यहां हरवाएं इसके लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्का जैहिन नमस्ते जैहिन जैहिन करिवाद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो